गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में शकों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, जैसे मगध साम्राज्य था, उसमें जो मौर्य वंश था, आपका शुंग वंश था और कण्व वंश था, सातवाहन वंश था, इन सब के बारे में हमने पहले वाले वीडियोज़ में जानकारी प्राप्त की थी। अतः आप लोगों से मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलें और आप एग्ज़ाम की, के हिसाब से महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकें। तो देखिए, चलते हैं आज शक कौन कौन थे, शकों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। शक प्राचीन मध्य एशिया में रहने वाली स्किथी लोगों की एक जनजाति या जनजातियों का समूह था। इनकी सही नस्ल की पहचान करना कठिन रहा है क्योंकि प्राचीन भारतीय, ईरानी, यूनानी और चीनी स्रोत इनका अलग अलग विवरण देते हैं। फिर भी अधिकतर इतिहासकार मानते हैं कि सभी शक स्किथी थे, लेकिन सभी स्किथी शक नहीं थे। यानी शक स्किथी समुदाय के अंदर के कुछ हिस्सों का जातीय नाम था। शकों के बारे में जानने के इतिहास के स्रोत। तो देखिएगा, शकों के बारे में जानने के जो ऐतिहासिक स्रोत हैं वो कौन-कौन से हैं। शकों के प्रारंभिक इतिहास की जानकारी के लिए हमें चीनी स्रोतों पर निर्भर रहना पड़ता है। इनमें पान-कू कृत सिएन-हान-शू अर्थात प्रथम हान वंश का इतिहास तथा फान-ए कृत हाऊ-हान - शू अर्थात परवर्ती हान वंश का इतिहास उल्लेखनीय है। इनके अध्ययन से यू-ची, हूण तथा पार्थियन जाति के साथ शकों के संघर्ष तथा उनके प्रसार का ज्ञान होता है। चीनी ग्रंथ तथा लेखक शकों की सई अथवा सई वांग कहते हैं। ठीक है, इसके बाद भारत में शासन करने वाले शक तथा पल्लव शासकों का ज्ञान हमें मुख्य रूप से उनके लेखों तथा सिक्कों से प्राप्त होता है। शकों के प्रमुख लेख निम्नलिखित हैं। राजफूल का मथुरा सिंह शीर्ष स्तंभ लेख, सोडास का मथुरा दानपत्र लेख, नहपानकालीन नासिक के गुहा लेख, नहपानकालीन जुनार का गुहा लेख, उत्सावधान के नासिक गुहा लेख, रुद्रदामन का अंधो जो कच्छ की खाड़ी से मिला है का लेख, रुद्रदामन का गिरनार जो जूनागढ़ का लेख है। सातवाहन राजाओं के लेखों से शकों के साथ उनके संबंधों का ज्ञान होता है। तो सातवाहन राजाओं के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाकर वहां पे आप सातवाहनों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। लेखों के अतिरिक्त पश्चिमी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत के बड़े भाग से शक राजाओं के बहुसंख्यक सिक्के प्राप्त हुए हैं। कनिष्क के लेखों से पता चलता है कि कुछ शक क्षत्रप तथा महाक्षत्रप उसकी अधीनता में देश के कुछ भागों में शासन करते थे।
रामायण तथा महाभारत जैसे भारतीय साहित्यों में यवन, पल्लव आदि विदेशी जातियों के साथ शकों का उल्लेख होता है। कात्यायन एवं पतंजलि भी शकों से परिचित थे। तो अपन ने पतंजलि के बारे में भी पहले जानकारी प्राप्त की थी। मनुस्मृति में भी शकों का उल्लेख मिलता है। पुराणों में भी शक, मुरुंड, यवन जातियों का उल्लेख मिलता है। कई अन्य भारतीय ग्रंथ जैसे गार्गीसंहिता, विशाखा दत्तकृत देवीचंद्रगुप्तम, बाणकृत हर्षचरित, राजशेखर कृत काव्यमीमांसा में भी शकों का उल्लेख मिलता है। जैन ग्रंथों में शकों के विषय में विस्तृत जानकारी मिलती है। जैन ग्रंथ कालकाचार्य कथानक में उज्जयिनी के ऊपर शकों के आक्रमण तथा विक्रमादित्य द्वारा उनके पराजित किए जाने का उल्लेख मिलता है। भारतीय साहित्य में शकों के प्रदेश को शकद्वीप अथवा शक स्थान कहा गया है। शकों की उत्पत्ति तथा प्रसार। शक मूलतः सीरदरिया के उत्तर में निवास करने वाले एक खानदेश तथा बर्बर जाति थी। चीनी ग्रंथों से पता चलता है कि एक सौ पैंसठ ईसा पूर्व के लगभग यू-ची नामक एक अन्य जाति ने उन्हें परास्त कर वहाँ शेर वहाँ से खदेड़ दिया। शकों ने सीरदरिया पार कर बल्ख जो बैक्ट्रिया में है पर अधिकार कर लिया तथा वहाँ के यवनों को परास्त कर भगा दिया, परंतु यू-ची जाति ने वहाँ भी उनका पीछा किया तथा पुनः परास्त हुए। पराजित शक जाति दो शाखाओं में विभक्त हो गई। उनकी एक शाखा दक्षिण की ओर गई तो तथा कीपिन अर्थात कपिशा पर अधिकार कर लिया तथा दूसरी शाखा पश्चिम में ईरान की ओर गई। वहां उसे शक्तिशाली पार्थियन सम्राटों से युद्ध करना पड़ा। शकों ने दो पार्थियन राजाओं फ्रात द्वितीय तथा आर्तबान पार्थियन सम्राटों को पराजित कर पूर्वी ईरान तथा एरियाना के प्रदेशों पर अधिकार कर लिया, परंतु पार्थियन नरेश मिथ्रदात द्वितीय ने शकों को बुरी तरह परास्त कर ईरान के पूर्वी प्रदेशों पर पुनः अधिकार कर लिया। यहाँ से भागकर शक हेलमंड घाटी दक्षिणी अफगानिस्तान में आए तथा वहीं बस गए। इस स्थान को शक स्थान अर्थात सिस्तान कहा गया। यहाँ से कंधार और बोलन दर्रा होते हुए वे सिंधु नदी घाटी में जा पहुँचे। उन्होंने सिंधु प्रदेश में अपना निवास स्थान बना लिया। शकों के साथ संपर्क के कारण इस स्थान को शकद्वीप कहा गया। इस प्रकार भारत में शक पूर्वी ईरान से होकर आए थे। उन्होंने पश्चिमोत्तर प्रदेशों से यवन सत्ता को समाप्त कर उत्तरापथ एवं पश्चिमी भारत के बड़े भूभाग पर अपना अधिकार कर लिया। तक्षशिला, मथुरा, महाराष्ट्र, उज्जैनी आदि स्थानों में शकों की भिन्न भिन्न शाखाएं स्थापित हुई। शक नरेशों के भारतीय प्रदेशों के शासक क्षत्रप कहे जाते थे। ये हमने आपको पहले भी बताया था कि भाई जो शक शासक अर्थात जो शक नरेश होते थे उनको क्षत्रप कहा जाता था। ठीक है, तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने शकों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे भी हम आपको ऐसे ही वीडियो दिखाते रहेंगे, समझाते रहेंगे, बताते रहेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age से।